आज हम अकला टोपिक बात करेंगे फूड प्वाजनिंग जेनम फस्टियर का फंडमेंटल आफ नर्सिंग का अकला टोपिक है फूड प्वाजनिंग फूड प्वाजनिंग क्या है फूड प्वाजनिंग मिंस की भोजन का भी सकता हम प्रती दिन भोजन लेते हैं भोजन हमारे सरीर का बहुत ही महत्पून पाठ है हमारे सरीर को उर्जा परदान करता है लेकिन जब उसी भोजन को हम और सोधानी पुर्वक लेंगे क्योंकि भोजन करते समय भोजन पर पिसे स्थ्यान देने के जरुत होती है भोजन साफ है की नहीं, पानी साफ है की नहीं खाना बासी है, अगल बगल जहां खाना बन रहा तहां सो अच्छा है की नहीं उन सब चीच बहुत ध्यान देना चाहिए उसके बाद हम कितना भोजन करना चाहिए, इस पर भी ध्यान देना चाहिए अधि भोजन में किसी भी परकार की गंदगी है, पानी में किसी भी परकार की गंदगी है जहां खाना बनता है किसी भी परकार की गंदगी है और खाना खाते समय, अधि आप ओढ़र डोज खाना खाते हैं, खासकर गर्मी के मौसमें फूट प्वाजनी की संभावना बढ़ जाता है क्योंकि उस शरीर में जाकर विसाक तुरुपधारण कर लेता है जिसके चलते शरीर में बिभीन परकार के कष्ट होना अस्टार्ट हो जाता है बिभीन परकार के लच्छन दिखाई देने लगता है पेट में बहुत तेज दर्द होगा उल्टी होगा भुमेटी होगा दस्त होगा सिर्फ दर्द करेगा खाना पचेगा नहीं गैस बनाएगा आपको भुक नहीं लगने देगा सरीर में कमजोरी महसूस होने लगएगा बार पर डायरिया की इस्थिति आ जाएगी अज़ डायरिया की इस्थिति आ गया तो सरीर में पारने की कम ही हो जाएगा बिहुसी के हालत हो जाएगी मरीज को मिचली आने लगएगा पत्क मरीज की ऐसी श्थिती हो जाएगी कि अधि उस पर तुरंद कंट्रोल नहीं किया गया तुरंद उस पर ध्यान नहीं दिया गया तो मरीज का हालत बहुत ही खराफ हो सकता है डेथ भी हो सकता है क्योंकि फुट पाजनी के कारण सबसे पहले डैरिया ही होता है इसके फुट पाजनी के पीछे सबसे बड़ी कारण है आपको बासी खाना अक्सर लोग दखते हैं कि खाना खाते हैं तो एक दिन खाना दो दिन खाना तीन दिन का बासी खाना खाते हैं उससे भी फुट पाजनी गड़र रहता है दुसरा अक्सर हम देखते हैं कि लोग बाहर जाते हैं जो रोट साइट से किनारा जो फूड लोग बेचता है उस पर ध्यान नहीं देते हैं कि वो सफाई एक साथ खाना रखा है धाक्ये रखा है कैसा पानी यूज कर रहा है हम लोग उसका सेवर करने लगते हैं उससे भी परबंधा नहीं रहता है, इसलिए फुट पुजनी का डर वहाँ भी बना जाता है, अक्सर दिखा जाता है कि घर में दी खाना बनता है तो खाना को हमेशा साप सफाई के साथ बनाना चाहिए, उससे ढखनी चाहिए, तो इसमें अपना परवाहि करते हैं, तो उससे भी महसा में खाना को बासी होने का बहुत ज़़ा डर रहता है इसलिये उस टाइम खाना पर और विश्य से धान-दरना चाहिए कि खाना दीबासी हो गया है तो उसे खाना को नहीं खाना चाहिए नहीं तो फूट प्वाजिनिंग का डर रहता है। दूसरी चीश गर्मी के मौसा में फूट प्वाजिनिंग के समस्या और बढ़ जाती है। उसकी कारण होती है कि गर्मी के मौसा में अधि आप बहुत ज्यादा ओभर मात्रा में डोज भोजन लेते हैं तो खाना पचता नहीं है। अधि खाना नहीं पचेगा तो आपको फूट प्वाजिनिंग का समस्या बढ़ जाएगा। यदि आप पैकेट फूट खाते हैं तो उसके एकस्पारी डेट वाज से देख लेजिए। नहीं तो होता क्या है कि पैकेट फूट का एकस्पारी डेट खराब खतम हो गया है यदि आपको शरीर में जाकर वो फूट प्वाजिनिंग कर सकता है। दूसरे ची जब भी खाना खाईए हाथ बढ़ियां से दो कर खाईए क्योंकि हाथ में भी गंदगी होती है वो गंदगी यदि पेट में जाता है तो उसे भी फूट प्वाजिनी का समस्या बढ़ सकता है। खाना पर आते समय जो साख सब्जी है उसको अच्छे से धो लीजिए अच्छे से धोने के बाद उसको अच्छे से पकाईए अधिये प्रचा खाईएगा तो उससे भी क्या होगा फूट प्रजनी होने का संभावना बढ़ जाएगा। खाना को तप तप पक़े खाना को बढ़िया से पकाईए ताकि खाना बढ़िया से पक जाए उसके बाद ही खाना खाईएगा। ट्वाइलेट आने के बाद अच्छे से हाथ को धोईए क्योंकि गंदगी से भी हाथ के नाखुन के गंदगी से भी आपको फुट प्वाजनिंग का समस्या रहता है क्योंकि हाथ के गंदगी नाखुन के गंदगी अधी पेट में याता है तो भी जाकर अंदर भी साकतरूब दारान कर सकता है, दूसरे चीछ, अधि आप ट्रेबलिंग कर रहे हैं, उस टाइमिंग में भी आपको कोशिस करनी चाहिए के घर कहीं बना हुआ खाना पर्योग करना चाहिए, नहीं तो होता क्या है? कि ट्रेबिलिंग के टाइमिंग में लोग बाहरी जो खाना खाते हैं उसमें पता नहीं रहता है कि कितने दिने खाना बना हुआ है कहां बना हुआ है उसे होता कि है कि फुट प्वाजनी का समस्या बढ़ जाता है अधिकरी भी आपको इस टाइब की समस्या हो तो उस आपको हमेशा जैसे ही आपको उल्टी दस्त जैसे ही चालू हो कि इसका शुरुआती टाइमिंग यहीं होता है जैसे ही आपका उल्टी दस्त चालू हो आप तुरंट डॉक्टरी सलाह लेजे और जहां है तुरंट ओरेस का घोल ओरेस का जो घोल होता है उसमें बहुत पैदा करता है क्योंकि आपके सरीर से फुट पॉजिंग में शुरुआती है डियरिया इस्तिती में आपको सबसे ज़रूरी होता है कि इस पानी को मैंटन करना क्योंकि शरीर से जितना ही जदा पानी इलेक्ट्रोलाइट लॉस होगा उस पानी और इलेक्ट्रोलाइट को मेंटेन करने के लिए आप और इसका घोलेना अस्टार्ट करते जिए अधि बहुत इस्थिती सिरियस हो जाता है पांच बार दस बार आपका उल्टी दस्त होता है आप तुरहन डॉक्ट्री सुलाह लेकर तुरहन आइवी रूट से इलेक्ट्रोलाइट ले ली जिए ताकि शरीर में पानी की कमी नर है और आप जल्द ही जल्द स्वस्थ हो जाएगा अदि पेट दर्द की सिकायत है तुरहन डॉक्ट्री सुलाह से आप दवा ले लिजये नहीं तो food poisoning से का होता है आपकी हालात खराब हो जाएगा और आपको डेथ होने का इभी संभवना बढ़ सकती है इसलिए food poisoning से बचने के लिए उन सफी बातों के उपर हमेशा ध्यान रखने चाहिए क्योंकि भोजन जो है हमारी रोज की प्रते दिन सेवन करना है और हमारे सरीर के लिए बहुत ही जरूरी पाठ है इसलिए हमेशा खाने खानते समय खाना बनाते समय कहीं जाते समय कहीं भी हो इसके उपर विशेश द्यान देचे खाना और पानी के उपर क्योंकि अदि दुसीत पानी भी पीते है तो उससे भी food poisoning ब बढ़ता है इसलिए इन सब चीजों को डेरिया से food poisoning से बचना है इन सब चीजों को पर हमेशा ध्यान रखना चाहिए थैंक यू आज हम अगला टोपिक बात करेंगे food poisoning